हमास के खिलाफ युद में इसराइल चो तरफा दबाव छेल रहा है। और रक्षा मंत्री योव गैलंट के बीच ही मतभेद उभर कर सामने आ रहे हैं। ऐसे में इसराइली सेना भी दो खेमों में बढ़ती जा रही है। जहां एक खेमा रक्षा मंत्री के साथ खड़ा दिख रहा है तो दूसरा खेमा आकरामक तेवर दिखाए नितन्याहु का समर्थन का रहा है। इस बीच सोशल मीडिया पर नकाब पूश इसराइली रिजर्व सेनिक का एक वीडियो वारल हो रहा है। हासल करना चाहते हैं। हमारे पास एक शांदार मौका है जिसमें एक लाख रिजर्व सेनिक इसराइल के लिए सब कुछ पहलिदान करने के लिए तयार है। हमने अपना परिवार अपनी काम खो दिया है और हमारे पास खोने के लिए कुछ नहीं बचा है हम आखिर तक जीत तक डटे रहेंगे रक्षा मंत्री योव गैलन्ट आप ये युद्ध नहीं जीत सकते आप हमें आदेश नहीं दे सकते आप इस्तीफा दे सैनिक सिर्फ नितन इसराइली सेना के लिए ये अच्छे संकेत नहीं माने जा रहे है सेना के इतर पढ़ रही फूट से मोर्चे पर तैनाथ टुगडियों का भी मनो बल्ड डगमग आ गया है दावा तो ये भी किया जा रहा है कि इसराइली सेना ने वारल वीडियो पर गंभीरता दिखाते ऐसे में सैनिक के हालिया भड़काओ बयान के बाद गाजा के भविश के साशन पर चल रही चर्चाओं को फिर उबाल मिला है गौर तलब है कि बीते दिनों इसराइली रक्षा मंतरी ने ने नेतन्याहू को दो टूग का कि गाजा के भविश को लेकर जल से जल फैसला लिया जा रही है इसराइल की सुरक्षा दाव पर है फिलिस्तिनी संस्थाओं की ओर से गाजा पर साशन इसराइल के हित में होगा अगर गाजा को ऐसे ही छोड़ दिया गया तो हमास एक बार फिर से संगठित हो कर समस्या खड़ी करेगा और इसराइल की सारी मेहनत पर पानी फिर कि हमाज की साशन करने की शमताओं को खत्म करना होगा और वहाँ पर साशन करने वाले वैकलपिक व्यवस्था करनी होगी। बहराल आने वाले दिनों में ये देखना काफी एहम रहेगा कि रिजर्व सैनिक की इस मोहीम को कितना और किस हद तक समर्थन मिलता है। वहीं IDF इस पर कितनी गंभीरता से कारवाई करती है साथ ही आपसी फूट का इसराइल हमास युद्ध पर कैसा प्रभाद देखने को मिलेगा